Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। लेकर आई हूँ कुछ खास खास ऐसी टिप्स जो आप सबको बहुत पसंद भी आएगा, साथ ही में आपका बहुत काम भी आएगा। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए फटाफट से आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं। आज का मेरा पहला टिप है, देखिए इस तरीके का जो लीड होती है कढ़ाई का ढक्कन, तो इसको रखने का बड़ा ही दिक्कत आती है, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स इसमें हैंडल नहीं होती है, जिस वजह से क्या है ना कि इसको हम हैंग करके नहीं रख पाते हैं। अगर हम इसको बर्तन स्टैंड में रखें तो भी हमें डर लगता है, क्योंकि ये जो लीड है ना ये कांच के हैं, अगर बाई चांस गिर जाए तो फिर टूट जाएगा। तो इसीलिए हमें ना लगता है कि इसको हम कहाँ रखें ऑर्गेनाइज करके। तो इसके लिए छोटा सा हैक आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। तो इसके लिए हमने लिए हैं पाँच लीटर पानी बोतल का ये हैंडल। ये बिसलेरी पाँच लीटर पानी बोतल का हैंडल है। इसको मैं अलग से खोल के निकाल के रखी हूँ और यही सब काम में मैं इसको यूज़ में लेती हूँ। अब हम क्या करेंगे, देखिए लीड का जो सेंटर है ना वहाँ पे इस तरह से इसको डाल देना है। तो ये हैंगिंग टूल बनके तैयार हो चुका है, यानी कि अब हम ना बहुत ही आसानी से इसको हैंग कर पाएंगे। चलिए मैं आपको हैंग करके दिखाती हूँ। तो इस तरह से आप इसको हैंग करके रख लीजिए। देखिए कितना बढ़िया तरीके से ये हैंग हो चुका है, यानी कि अब हम इसको किचन में बहुत ही अच्छी तरीके से हैंग करके रख पाएंगे। उम्मीद करती हूँ कि टिप बहुत पसंद आया है। और मेरा अगला टिप है सेल को लेकर के। कई बार ऐसा होता है ना कि सेल डाउन हो चुका है और सही से ये वर्क नहीं कर रहा है। अब हम क्या करें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है, है ना। तो देखिए इसके लिए एक छोटा सा हैक आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। तो इसके लिए आपको लेना है मेडिसिन का रैपर। अब कौन सा रैपर हमें लेना है, देखिए ये हार्ड वाला जो रैपर है ये नहीं लेना है, ये वाला लेना है। यानी मेडिसिन को जब हम यूज़ में ले लेते हैं ना, उसके बाद जो रैपर निकलता है वही वाला रैपर। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो को देख के आप समझ गए होंगे। अब हमें क्या करना है, प्लस और माइनस दोनों जगह में इस तरह से रैपर को अच्छे से सेट करते हुए फिक्स कर देना है, ठीक है। बस सिंपल है, बहुत ही सिंपल है। और यहाँ पर आप मेडिसिन रैपर की जगह में फॉइल पेपर का भी इस्तेमाल, यानी कि फॉइल पेपर का यूज़ भी आप ले सकते हैं। लेकिन देखिए मेडिसिन का जो रैपर है ना वो सभी के घर में लगभग होता है, तो इसीलिए मैं ये जुगाड़ू टिप आपको बता रही हूँ। तो फ्रेंड्स ऐसा करने से आप देखेंगे सेल पहले जैसे वर्क करने लगेगा, यानी कि सेल जो डाउन होता है ना वो वाली दिक्कत बिल्कुल भी ख़त्म हो जाएगी। उम्मीद करती हूँ कि ये जुगाड़ू टिप आपका बहुत काम आएगा और आप सभी को बहुत ही पसंद आया है। और मेरा अगला टिप है रिस्ट वॉच और सनग्लास को लेकर के। तो आप देखे होंगे हम जब रिस्ट वॉच को घर में रखते हैं ना तो इस तरह से रख देते हैं, जिस वजह से क्या है ना इसका स्क्रीन में स्क्रैचेस वगैरह आ जाते हैं। और साथ ही में जो है ना आजकल हम लोग क्या है ना स्मार्ट वॉच वेयर करते हैं और वो बहुत ही महंगा होता है, तो इसको बचा के यानी कि संभाल के रखना चाहिए। और दूसरा तो जो है देखिए कहीं हम जब ट्रैवल में जाते हैं और सनग्लास को जब हमें कैरी करके लेके जाना होता है तो इस तरह से जब हम बैग में इसको डाल के ले जाते हैं तो स्क्रैचेस आने का डर रहता है। और अगर सनग्लास का जो बॉक्स है उसको अगर हम साथ ही में ले जाते हैं तो देखिए बॉक्स इतना मोटा है तो बैग में जगह ले लेता है, जिस वजह से हम सनग्लास को ऐसे ही ले जाते हैं, तो जिस वजह से स्क्रैचेस आ जाता है। तो ऐसा नहीं करना है, आपको क्या करना है, पहले मैं वॉच को रख के दिखाती हूँ। वॉच को जब हम रखेंगे ना तो इस तरह से टिश्यू पेपर मोड़ के रखेंगे, ठीक है। आप टिश्यू पेपर ले लीजिए और टिश्यू पेपर को क्या करेंगे इस तरह से मोड़ लीजिए, ठीक है। मोड़ने के बाद आपको क्या करना है और डबल टैप लगा के इसको इस तरह से फिक्स करके रखें। इससे कि आप देखेंगे वॉच का स्क्रीन में स्क्रैचेस वगैरह बिल्कुल भी नहीं आएगा। ये बहुत ही यूज़फुल टिप है, ठीक है। और जब यूज़ के लिए चाहिए होगा, यूज़ करके फिर आप दोबारा से ही इसको इस तरह से ही रखा करें। अब सनग्लास को भी हम टिश्यू पेपर की मदद से रखेंगे तो देखिए किस तरह से बस इस सनग्लास का जो ग्लास है उसी में इस तरह से टिश्यू पेपर को मोड़ देना है, ठीक है। इस तरह से मोड़ने के बाद इसमें भी हम डबल टेप लगाएंगे। तो इस तरह से डबल टेप लगाने से ना देखिए टिश्यू पेपर अच्छे से फिक्स हो जाएगा, यानी कि इसका जो ग्लास है ना वो एकदम से प्रोटेक्ट हो जाएगा। अब देखिए इसको हम कहीं पर भी कैरी करके ले जा सकते हैं, चाहे हम बैग में भर के लेके जाएं या तो फिर हम घर में रखें। तो इससे कि आपका जो सनग्लास का ग्लास है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, वो गंदा नहीं होगा, उसमें स्क्रैचेस वगैरह बिल्कुल भी नहीं आएगा। इस तरह से बैग में भर के आप कैरी करके ले जा सकते हैं। जब कभी भी हमें घर का सफाई वगैरह करनी होती है या तो फिर हमें फर्नीचर को इधर से उधर हटा के रखनी होती है तो हमें बहुत ही दिक्कत होती है, क्योंकि देखिए फर्नीचर जो होते हैं ना, खास करके वुडन के फर्नीचर बहुत ही हेवी होती है, भारी होती है, जिस वजह से इसको हम ना घिसका नहीं पाते हैं। तो इसके लिए बहुत यूज़फुल टिप लेके आ चुकी हूँ। और अगर बाई चांस इसको हम घिसका भी लेते हैं किसी की मदद से, लेकिन इसमें एक अजीब सा आवाज़ आता है, तो इसके लिए एक छोटा सा हैक आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। आप ले लीजिए बच्चों का बैलून, यानी कि बर्थडे सेलिब्रेट करते टाइम जो बैलून का यूज़ हम करते हैं वही बैलून हमें ले लेना है। और फिर उसके बाद हमें क्या करना है, देखिए जो फर्नीचर का पाया है ना उसके नीचे में इस तरह से बैलून को सेट करके लगा देना है। तो ऐसा करने से आप देखेंगे आप अकेले ही भारी से भारी फर्नीचर को इधर से उधर बहुत ही इजीली खिसका पाएंगे और साथ ही में जो आवाज़ आता था वो बिल्कुल भी नहीं आएगा, क्योंकि बैलून जो है ना वो बहुत ही स्लिपरी होता है, जिस वजह से बहुत ही इजीली फर्नीचर को आप खिसका पाएंगे। उम्मीद करती हूँ कि ये वाला टिप आपका बहुत ही काम आएगा। तो अगला टिप के लिए मैंने ले लिया है मॉस्किटो कॉइल और इसका मैं बहुत ही अच्छा यूज़ बताने वाली हूँ। तो यहाँ पर आप कोई भी ब्रांड का मॉस्किटो कॉइल ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर मैं गुड नाइट का ली हूँ और यहाँ पे एक चक्री मैं लूँगी, ठीक है। एक चक्री को ले करके इस तरह से इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको हमें पीसना है। इसको पीसने के लिए मैं सिलबट्टा का यूज़ ले रही हूँ, लेकिन ध्यान रखिएगा जिस सिलबट्टा का यूज़ आप नहीं करते हैं उसी में इसको पीसना है, क्योंकि मॉस्किटो कॉइल बहुत ही जहरीले होते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। इसमें हम पीस तो लेंगे लेकिन इसको हम अच्छे से नहीं धुल पाएंगे, तो इसीलिए इस चीज़ का ध्यान रखना है। अदरवाइज़ आप क्या कर सकते हैं, देखिए सिलबट्टा को उल्टा करके आप पीस सकते हैं। फिलहाल मैं इस सिलबट्टा का यूज़ नहीं लेती हूँ, जिस वजह से इसी सिलबट्टा में इसको पीस रही हूँ। और अगर आप इस तरह से इसको सिलबट्टा में नहीं पीसना चाहते हैं तो इसके लिए और एक काम भी आप कर सकते हैं।
मॉस्किटो कॉयल को आप पानी में कुछ देर के लिए फूलने के लिए छोड़ दीजिए। पानी में जैसे ही आप उसको फूलने के लिए छोड़ेंगे ना, तो फिर आप देखेंगे कुछ देर बाद वो बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। सॉफ्ट होने के बाद उसको पानी, उसमें पानी और थोड़ा सा मिला दीजिएगा तो सेम इसी तरह से वो बन जाएगा। लेकिन मैं आपको इंस्टेंट बना के दिखा रही हूँ, इस वजह से मैं इसको सिलबट्टा में पीसी हूँ, ठीक है। तो देखिए इसमें थोड़ा सा और पानी मैंने मिला दिया है। अब इसमें जो जो चीज़ ऐड होगा उसमें से सबसे पहले मैं डालूंगी सैनिटाइज़र। लगभग आधा चम्मच के करीबन मैं इसमें सैनिटाइज़र ऐड करूंगी। फिर मैं इसमें ऐड करूंगी बेकिंग सोडा यानी कि खाने का सोडा या मीठा सोडा। फिर मैं इसमें ऐड करूंगी विनीगर यानी कि सिरका। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मिक्स करने के बाद आप देखेंगे सॉल्यूशन बनके तैयार हो जाएगा। अब इस सॉल्यूशन को हम डालेंगे स्प्रे बोतल में। आपके पास जो भी स्प्रे बोतल है आप उसमें इस सॉल्यूशन को डाल दीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही महंगा और बहुत ही यूजफुल सॉल्यूशन बनके तैयार हो चुका है। अब इसका यूज़ हम कहाँ पर लेंगे? तो देखिए फ्रेंड्स, इसको हमें घर के कोने कोने पे छिड़क देना है, स्प्रे कर देना है। जहाँ पर मच्छर, मक्खी, कीड़ा वगैरह छुपी हुई रहती है वहाँ पर हमें ज़्यादा करके इस तरह से इसको छिड़क देना है। तो काला हीट का यूज़ ना करके आप घर में ही इस तरह से इस सॉल्यूशन का यूज़ ले सकते हैं। तो इससे क्या आप देखेंगे छिपकली भी भाग जाएगी और कीड़ा वगैरह आपके घर के रास्ता जो है ना वो भूल जाएंगे। तो इसी तरह से आप बेड के नीचे, अलमीरा के बैक साइड में या तो फिर बाथरूम या तो फिर किचन का ड्रेन में भी इसका छिड़काव आप कर सकते हैं। आप देखे होंगे इसी ड्रेन से मोटे-मोटे कीड़े वगैरह आते हैं, खास करके बरसात के मौसम में, तो वो कीड़े वगैरह बिल्कुल भी नहीं आएगा अगर इस सॉल्यूशन को आप इस तरह से ड्रेन में डालते हो तो। और अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो इस सॉल्यूशन को बना करके इसका यूज़ तो आपको ज़रूर लेना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही इफेक्टिव सॉल्यूशन है जिससे कि हम अपने बच्चे को सेफ रख पाएँ। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। आई होप आप सभी को आज का वीडियो यूजफुल लगा है। वीडियो यूजफुल लगने पे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ एक लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल पे न्यू यानी कि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.